BIHAR BOARD STUDY POINT Prince sir पे आपका स्वागत है। आज के क्लास में हम लोग पढ़ेंगे class 12th का सब्जेक्ट हिंदी, जो स्पेशली Bihar Board का है, 100 मार्क्स का। आप लोग चैप्टर 11 का पार्ट 1 और पार्ट 2 देख चुके हैं। पार्ट 1 में हमने लेखक का परिचय पढ़ा था, जिनका नाम है मलयज। लेखक का नाम क्या है? मलयज। और पार्ट 2 में हमने पूरे चैप्टर का एक्सप्लेनेशन दिया था, जिसमें जो चैप्टर का नाम है हंसते हुए मेरा अकेलापन, जो उन्होंने अपने जीवन यात्रा में 12 डायरियां, वैसे तो उन्होंने बहुत डायरियां लिखी है, लेकिन उनके जीवन यात्रा की ये महत्वपूर्ण 12 डायरियां इसमें रखी गई है, जिनके बारे में इसके पहले वाले क्लास में हमने पढ़ा था। आज के क्लास में और इस चैप्टर का ये लास्ट पार्ट है, लास्ट पार्ट नहीं सेकंड लास्ट है, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और साथ ही साथ आपकी किताब में जो भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए गए हैं, प्रश्न दिए गए हैं, उसके प्रश्न उत्तर को समझेंगे और इसके लास्ट पार्ट में यानी पार्ट 4 में इसके सारांश को पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन और देखते हैं। पहला प्रश्न है, मलयज का जन्म कब हुआ था? बहुत सुंदर, ए नंबर ऑप्शन सही है, 1935 में इनका जन्म हुआ था। दूसरा प्रश्न है, मलयज का मूल नाम क्या था? वैसे तो इनको मलयज कहते थे, लेकिन इनका जो नाम मेन था, जो उनके सर्टिफिकेट में था, क्या नाम था वो? भरत जी श्रीवास्तव। भरत जी श्रीवास्तव नाम था उनका। तीसरा प्रश्न है, कौन सा कथन सही है? आपको यहाँ पे चार कथन दिए गए हैं और चारों कथनों में आपको पहचानना है कि इसमें से कौन सही है। अगर आपने चैप्टर को पढ़ा होगा ठीक से तो समझ जाएंगे कि इसमें से कौन सा सही है और कौन सा गलत है। पहला ऑप्शन ए नंबर है, रचा हुआ यथार्थ भोगे हुए यथार्थ से अलग है। बी नंबर है, अगर सुरक्षा अगर कहीं हो सकती है तो बाहर सूरज की रोशनी में नहीं। क्या ये सही है? लेखक ने बताया था कि सुरक्षा सूरज की रोशनी में हो सकती है, अंधेरे में नहीं। और यहाँ पे कह रहा है सूरज की रोशनी में नहीं हो सकती है, तो ऑलरेडी ये गलत है। सी नंबर है, दस्तावेज रचना का कच्चा माल नहीं हो सकता। डी है, आदमी होने की शर्त यह रचा जाता भोगा जाता संसार नहीं है। तो इसका ए नंबर ऑप्शन क्या है? सही है। अगला क्वेश्चन है, हंसते हुए मेरा अकेलापन किसकी रचना है? इस पाठ को किसने लिखा है? मलयज। C number option. D number है, देखिए अगर कोई भी क्वेश्चन आ रहा है दोबारा तो उसको आप लोग मत लिखिएगा, उसे छोड़ दीजिएगा।
अगला प्रश्न है, कविता संग्रह है। अब यहाँ पे चार ऑप्शन है और इसमें से आपको बताना है कि इसमें से कौन कविता संग्रह है, क्योंकि मलयज ने कविता संग्रह भी लिखे हैं, उनके परिचय में आप लोग देखे होंगे, तो इसमें बताना है कि कौन कविता का संग्रह है। ए नंबर है जख्म पर धूल, बी नंबर है रामचंद्र शुक्ल, सी है हंसते हुए मेरा अकेलापन और डी है कविता से साक्षात्कार। तो ए नंबर ऑप्शन सही है क्योंकि मलयज जी ने एक कविता संग्रह लिखा था जिसका नाम है जख्म पर धूल। उसके बाद है अगला प्रश्न, हंसते हुए मेरा अकेलापन किस विद्या में लिखित है? देखिए, विद्या अगर कहीं भी आए ना, विद्या शब्द लगा हो तो समझ जाइएगा कि ये पूछना चाहता है कि क्या ये निबंध है, क्या ये कहानी है, कविता है, साक्षात्कार है, एकांकी है, मतलब ये क्या है। विद्या का अर्थ यही होता है। तो ये है डायरी विद्या, क्योंकि इन्होंने जितनी भी बातें लिखी है वो सारी की सारी बातें किसमें लिखी है, एक डायरी में लिखी हुई है। अगला प्रश्न है, हर आदमी उस संसार को रचता है जिसमें वह जीता है और भोगता है। कल हम लोगों ने पढ़ा था कि हर व्यक्ति संसार में आता है तो इस संसार का सुख प्राप्त करता है और फिर संसार से जाने से पहले अपने जैसा संतान यहाँ पे छोड़ कर जाता है ताकि वो आने वाले संसार को चलाता है। फिर उसकी अगली पीढ़ी आती है, वो इस संसार को चलाती है और निरंतर यह प्रक्रिया चलते रहती है। यह कथन किनका है, ये बात किसने कहा था? तो मलयज जी ने हंसते हुए मेरा अकेलापन पाठ में ये बात कहे हैं। अगला प्रश्न है, सुरक्षा कहाँ हो सकती है? सुरक्षा कहाँ हो सकती है? तो लेखक अनुसार पहला ऑप्शन है घर के भीतर, बी अंधेरे में, सी पलायन में, डी चुनौती को झेलने में। कहाँ पे सुरक्षा है? जब हम चुनौतियों को झेलेंगे, हमारे सामने समस्याएं आएंगी तभी हम अपने आप को बचा पाएंगे, क्योंकि जब तक समस्या नहीं आती है आदमी समाधान के बारे में नहीं सोचता है। अगर आपके जीवन में कभी दुख आया ही नहीं तो फिर उस दुख को दूर करने के लिए आप कभी सोचेंगे? नहीं सोच सकते हैं। तो समस्या जिंदगी में आना चाहिए। कहा गया है कि जिस दिन आपके सामने कोई समस्या ना हो तो समझ लीजिए वह दिन आपके लिए बेकार था, आप उस दिन को बर्बाद कर दिए, आपका एक दिन का जीवन जो था वो नष्ट हो गया। क्योंकि जिनका जीवन रोज चुनौतियों से भरा हो उन्हीं का जीवन इस धरती पर सफल है। लेकिन दुनिया उल्टा सोचती है, जिस दिन हमें कोई टेंशन ना हो, मजा हो, उस दिन सबसे अच्छा लगता है। लेकिन बड़े-बड़े लोग ये मानते हैं कि जिस दिन समस्या ना आए उस दिन आपका जीवन जीवन नहीं, आप गाय भैंस की तरह अपना जीवन जी रहे हैं कि बस खाना खाए और पड़े रहे, आप मनुष्य नहीं है उस दिन।
अगला प्रश्न है, रचने और भोगने का रिश्ता कैसा होता है? यानी मनुष्य जो रचता है और उसको भोगता भी है, ये क्या है? यानी कि दोनों तरफ से, हम जिसकी रचना करते हैं एक तरफ हुआ और फिर उसको हम क्या करते हैं, भोगते हैं। भोगने का अर्थ हुआ कि उसका सुख आनंद प्राप्त करते हैं, तो इसको कहा जाता है द्वंद्वात्मक। द्वंद्वात्मक मतलब होता है दोनों तरफ से, कि एक काम करेंगे तो दूसरा होगा, पहला नहीं करेंगे तो दूसरा नहीं होगा। जैसे आप पढ़ाई करेंगे तो आपका रिजल्ट आएगा, तो दोनों तरफ से आपको फायदा है कि एक तरफ आपने मेहनत किया और दूसरी तरफ आपका रिजल्ट आया। एक तरफ आपने मेहनत नहीं किया, दूसरी तरफ आप फेल हो गए, ये भी द्वंद्वात्मक है, लेकिन उल्टा द्वंद्वात्मक हो जाएगा ये थोड़ा। अगला प्रश्न है, मलयज का जन्म कहाँ हुआ था? कौन से जगह में? आजमगढ़। बहुत सुंदर, सी नंबर ऑप्शन सही है, आजमगढ़। मलयज ने किस मंत्रालय में नौकरी की थी? किस मंत्रालय में नौकरी किए थे जी? कृषि मंत्रालय। बहुत शानदार। कृषि मंत्रालय मतलब जहाँ पे ये खेती होती से संबंधित जो विभाग होता है उसको कृषि मंत्रालय कहते हैं। उसी मंत्रालय में ये काम किए थे। अगला प्रश्न है, मलयज के पिता का नाम क्या था? बताइए। बहुत सुंदर, बी नंबर ऑप्शन है त्रिलोकीनाथ वर्मा। त्रिलोकीनाथ। अगला प्रश्न है, मलयज छात्र जीवन में किस रोग से ग्रसित थे? कौन सा रोग हो गया था उनको? क्षय रोग, जिसको अपने भाषा में टीबी कहते हैं। क्या कहते हैं? टीबी कहते हैं। अगला प्रश्न है, सेब बेचने वाली लड़की की आयु कितनी थी? सात से आठ साल। अगला प्रश्न है, सूचना केंद्र में लेखक को आकर्षित करने वाला अधेड़ व्यक्ति कौन था? क्या नाम था उनका? बलभद्र ठाकुर। क्या नाम था? जिनका मतलब वो नहीं थे जो अपना बड़ाई कर रहे थे कि मेरी लेखनी को एक बार कोई पढ़ ले, मुझसे किताब ले तो किताब वापस भी नहीं करता, इतना मैं शानदार लिखता हूं। और उन्हीं की बातों को सुन रहे थे कौन? लेखक। अगला प्रश्न है, पेड़ किस लिए काटे जा रहे हैं? उन्होंने डायरी नंबर एक में ये बात लिखी थी कि हाँ, मिलिट्री के लोगों ने पेड़ इसलिए काट रहे थे ईंधन के लिए, जलावन के लिए। अगला प्रश्न है, मलयज ने जख्म पर फूल नामक कविता कब लिखी थी? 1971 में। अगला प्रश्न है, मलयज की मां का नाम क्या था? प्रभावती देवी। बहुत सुंदर। अगला प्रश्न है, मलयज ने एमए किस विश्वविद्यालय से किया?
इलाहाबाद विश्वविद्यालय। कौन विश्वविद्यालय से? इलाहाबाद विश्वविद्यालय से। तो ये थे आपके चैप्टर के कुछ महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। चलिए इस चैप्टर से संबंधित जितने भी सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो आपकी किताब में पीछे दिए हुए हैं उनको देख लेते हैं और आप लोग उसको नोट कर लेंगे। पहला प्रश्न है हमारा, डायरी क्या है? आपके किताब में पेज नंबर 134 में दिया हुआ है। पहला प्रश्न है डायरी क्या है, टोटल इसमें 14 प्रश्न है, तो उसका उत्तर है नीचे देख लेंगे आप लोग। दो नंबर प्रश्न है, डायरी का लिखा जाना क्यों मुश्किल है? तीसरा प्रश्न है, किस तारीख की डायरी आपको सबसे प्रभावी लगी और क्यों? मतलब कौन से, इन्होंने अलग-अलग डेट पे डायरी लिखी है ना 12, तो कौन सी डेट वाली डायरी आपको सबसे अच्छी लगी थी उसके बारे में आपको लिखना है। चार नंबर प्रश्न है, डायरी के इन अंशों में मलयज की गहरी संवेदना घुली हुई है, इसे प्रमाणित करें। पांच नंबर है, व्याख्या करना है। क्या करना है जी? व्याख्या। तो क और ख करके दिया है। क नंबर है, आदमी यथार्थ को जीता ही नहीं, यथार्थ को रचता भी है, जिसका व्याख्या नीचे किया गया है। ख नंबर है, इस संसार से संपृक्ति एक रचनात्मक कर्म है, इस कर्म के बिना मानवीयता अधूरी है। छह नंबर प्रश्न है, धरती का क्षण से क्या आशय है? मतलब धरती का क्षण, इसका क्या अर्थ होगा? सातवां है, रचे हुए यथार्थ और भोगे हुए यथार्थ में क्या संबंध है? आठ नंबर है, लेखक के अनुसार सुरक्षा कहाँ है, वह डायरी को किस रूप में देखना चाहता है? नौ नंबर प्रश्न है, डायरी के इन अंशों से लेखक के जिस मूड का अनुभव आपको होता है उसका परिचय अपने शब्दों में दीजिए। दस नंबर प्रश्न का अर्थ स्पष्ट करना है। क्या करना है? अर्थ स्पष्ट करना है। एक कलाकार के लिए निहायत जरूरी है कि उसमें आग हो और खुद वो क्या हो। ये बात कहते हैं ना कि लेखनी में आग हो लेकिन वो खुद क्या होना चाहिए? ठंडा यानी शांत होना चाहिए। ग्यारह नंबर है, चित्रकारी की किताब में लेखक ने कौन सा रंग सिद्धांत पढ़ा था? बारह नंबर प्रश्न है, ग्यारह जून 1978 की डायरी से शब्द और अर्थ के संबंध पर क्या प्रकाश पड़ता है, अपने शब्दों, शब्दों में लिखें।
तेरह नंबर प्रश्न है, रचना और दस्तावेज में क्या फर्क है? लेखक दस्तावेज को रचना के लिए कैसे जरूरी बताता है? चौदह नंबर प्रश्न है, लेखक अपने किस डर की बात करता है? इस डर की खासियत क्या है? अपने शब्दों में लिखें। तो इस तरह आपके ये प्रश्न उत्तर समाप्त, इसको नोट कर लें आप लोग और उसके बाद इसका लास्ट पार्ट हम इसका सारांश पढ़ेंगे।